So guys, जैसा कि हम सभी को बता है कि इस बार Big Boss के गर के अंदर गदराज को लाया गया है यानि कि Big Boss के गर के अंदर एक pet भी as a contestant शामिल हुआ है और अब इसी pet को लेकर Big Boss के गर के भार काफी controversy हो रही है कैसे कोई reality show entertainment के लिए किसी जानवर का इस्तमाल कर सकता है और इसी का objection उठाते हुए सबसे पहला notice peta की तरफ से आता है सलमान खान को और उन्होंने अपने letter में ये कहा कि आप request करिए show के makers को कि वो इस donkey का इस्तमाल ना करें और donkey को हमारे हवाले कर दीज़े और उन्होंने letter में ये भी लिखा कि donkey कोई entertainment की चीज नहीं है और आप उसको प्रॉप की जैसे यूज नहीं कर सकते हो गाइस आपको बता दे कि इंडियन गवर्मेंट का ये rule है कि आप किसी भी जानवर को कमर्शली यूज नहीं कर सकते हो और जब भी इंडियन फिल्स में किसी एनिमल का शॉट लिया जाता है तब वहाँ पर रियल एनिमल का इस्तमाल नहीं होता उसके जगा एक CGI दुवारा बनाये गया एनिमल यूज होता है और उस सीन पर साफ लिका होता है नो एनिमल हाम इन दिस सीन मगर यहाँ पर बिक बॉस के मेकर्स ने साफ साफ इंडियन एक्ट का उलंगन किया है और एक रियल एनिमल को घर के अंदर लेकर आए है तो गाईस आप देखना ही होगा कि शो के मेकर्स का पैटा के इस नोटिस पर क्या रिप्लाय आता है और क्या वो गदराज को शो से बार करेंगे आपको क्या लगता है हमें कमेट करके जरूर बताईए